नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ कुसुम, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
इसे जुकनी के नाम से जानते हैं। यह एक अमेरिकन सब्ज़ी है। इसकी रेसिपी और इसके फ़ायदे दोनों बताऊँगी। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। मोटापा को कम करता है, पाचन को ठीक रखता है, त्वचा में होने वाली झुर्रियों को भी कम करता है। जुकनी में कार्बोहाइड्रेट और शुगर बहुत कम होता है। आयरन कैल्शियम से भरपूर है। जुकनी में स्टार्च नहीं होता। डायबिटीज़ के पेशेंट भी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च लिया है, 10 से 15 कली लहसुन है, आधा इंच अदरक इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट तैयार है। इसे वॉश करके डंठल वाला पार्ट हटा दिया है। छिलका नरम है, छीलने की ज़रूरत नहीं है, कद्दूकस कर लेंगे। पकौड़ी बनाने के लिए चार प्याज को बारीक काट के एक बड़े बाउल में रख लिया है। जुकनी में बहुत ज़्यादा पानी की मात्रा होती है, दोनों हथेली की हेल्प से थोड़ा सा पानी निचोड़ लेना है और इसमें लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाल दिया। एक नींबू का जूस डाल देंगे, इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। ज़रूरत के अनुसार करीब ढाई से तीन सौ ग्राम बेसन डालेंगे। हल्दी डाल दिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया, थोड़ी सी धनिया पत्ती। यहाँ पर मैंने लहसुन, हरी मिर्च और धनिया लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के चटनी बना लेंगे।
अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इसमें ऑलरेडी पानी होता है, इसमें पानी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। आप देख सकते हो इसमें पानी होता है, बिना पानी के इसे अच्छे से मिला लेंगे।
अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कीजिए। तेल गरम हो चुका है, फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से पहले चटनी को पीस के रख लेना चाहिए। मैंने भी पीस के रख लिया है। गरम पकौड़े चटनी के साथ ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक साइड से हल्का सा फ्राई हो जाने के बाद इसे पलट देंगे। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करना है, गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। ये पकौड़े फ्राई हो चुके हैं, निकाल लेंगे। इस तरह से थोड़ा सा दबा कर निकालने पर ज़्यादा ऑयल पकौड़े में नहीं रहता है। इसी तरह और पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे, चटनी के साथ सर्व करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आई होप कि यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।